Hello students, welcome back. So last lecture में हम लोगों ने Micro Economics के स्कोप एंड मीनिंग सीखे थे। आज हम और भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो फीचर्स ऑफ Economics है, Micro Economics है, वो आज हम सीखेंगे। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट। मैंने यहाँ पे हर एक पॉइंट के सामने उसके सब पॉइंट्स दे दिए। यही आप लोगों को एग्ज़ाम में अगर आप बैठ रहे हो तो ये एग्ज़ाम में आपको देना चाहिए, ये दिखना चाहिए आपके उसमें। ठीक है, जैसे प्राइस थियोरी है तो उसका जो सामने ये है कॉन्सेप्ट, अगर ये कॉन्सेप्ट आपने इंक्लूड किया आपके एग्ज़ाम में तो इजीली आपको इससे अच्छे मार्क्स मिलेंगे और कंटेंट भी आपको इजीली याद रहेगा। ठीक है, सो इसीलिए मैंने थोड़ा इजी वे से आपको ये बना के दिया है। आई होप कि आप लोगों को ये यूज़फुल हो। So let's start all the points one by one. First is study of individual unit. Study of individual unit. Microeconomics studies the individual unit. Microeconomics हमेशा कोई इंडिविजुअल यूनिट का ही स्टडी करता है, जैसे कि प्राइस की स्टडी करना, कोई इंडिविजुअल, कोई इंडिविजुअल फर्म की स्टडी करना या household. Suppose I want to determine the price of a pen, so here price of the pen is what कि इधर मैं इसकी स्टडी करूँगी कि कैसे कितनी डिमांड है, कितनी सप्लाई है, and accordingly I will make a price of the pen. So if I want to determine any price, uh, uh, individual price, so I am doing here microeconomic study. ठीक है, next price theory. Last lecture में हम लोगों ने स्कोप में थी, सीखा था कि प्राइस थियरी पे ये वर्क करता है, है ना, कि कोई एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट का प्राइस या सर्विसेज का प्राइस कैसे तय करते हैं, तो उसमें it depends on the demand, individual demand and individual supply, as well as market and market demand and market supply, right? तो इधर प्राइस थियोरी Micro Economics किस किस पे बेस्ड है, प्राइस थियोरी पे बेस्ड है। Next, partial equilibrium. It is a partial equilibrium. Partial equilibrium मतलब कि पार्शियल का मतलब होता है आधा, है ना, इट्स आधा, ये हाफ इक्विलिब्रियम है, हम उसको बोलेंगे पार्शियल इक्विलिब्रियम है, क्योंकि ये सभी यूनिट्स का स्टडी नहीं करता है, सिर्फ इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट पे ये फोकस करता है। एंड लाइक uh, अभी सपोज बहुत सारा फिफ्टी स्टूडेंट है, तो फिफ्टी स्टूडेंट में मैंने एक स्टूडेंट की स्टडी की and then I will say कि ये क्लास बहुत स्कॉलर है, अगर वो अच्छा निकला तो, तो ऐसे ही that is called as partial equilibrium उसको बोलेगी। नेक्स्ट है based on certain assumption. Yes, जैसे अभी मैंने बोला कि फिफ्टी स्टूडेंट में से एक की मैंने स्टडी की एंड बाकी सब सेम रहेगा, तो it is based on the assumption. इसको ऐसा बोलेंगे कि बाकी सब चीज़ें कांस्टेंट है, और ये पूरे की पूरा अजम्पशन के ऊपर बेस्ड है कि एक की स्टडी की एक कॉटन इंडस्ट्री अच्छी है तो सभी कॉटन इंडस्ट्री इतना ही कमाती है, इतना ही प्रॉब्लम फेस करती है, वो हम बताएंगे इसमें, ठीक है। तो it is called as partial based on certain assumptions, इसको सेट्रिस पैरिबस भी कहा जाता है। Next, slicing method. Slicing method, yes, it is micro economic is slicing method. मतलब ये जितनी पूरी होल इकोनॉमी है उसको छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके एक पार्ट्स का ही स्टडी करती है, ठीक है। एक पार्ट का ही स्टडी किया, उसको क्या बोलेंगे, स्लाइसिंग मेथड। स्प्लिट कर देती है पूरे इकोनॉमिक को, को डिवाइड कर देती है वो। Next, use of marginalism principle. Marginalism principle मतलब क्या, something additional change, additional change. Suppose मुझे मेरी इकोनॉमी में कुछ एडिशनल चेंज करने, तो मैं पूरी इकोनॉमी को चेंज नहीं करूँगी, उसमें एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट्स को मैं क्या करूँगी, चेंज करूँगी, राइट। तो इट इज़, uh, इसीलिए इसमें मार्जिनल प्रिंसिपल का इस्तेमाल किया जाता है कि जो एडिशनल चीज़ है, यूनिट है, उसकी ही स्टडी करते हैं, उसमें पूरी होल इकोनॉमी की स्टडी नहीं करते हैं, right. Study variable through the changes, हम इसमें वेरिएबल की स्टडी कर सकते हैं, क्या चेंजेस आ रहा है वो देख के, ठीक है। इसमें नेक्स्ट टॉपिक है analysis of market structure. Now market, बहुत सारे मार्केट फॉर्म्स है जो हमने सीखे थे, राइट। मार्केट फॉर्म्स कौन से, perfect competition, monopoly, oligopoly, monopolistic competition, ये सब मार्केट स्ट्रक्चर्स है। तो अभी कौन सी मार्केट हमारे लिए सूटेबल है, कौन सी मार्केट सूटेबल नहीं है, वो हमें पता चलता है Micro Economics से, क्योंकि Micro Economics में हम मार्केट को डिटेल में स्टडी करते हैं, इंडिविजुअल मार्केट को एंड इंडिविजुअल प्रोडक्ट को, and will come to conclude कि नहीं, ये प्रोडक्ट के लिए हमें ये मार्केट चाहिए, suppose perfect competition, monopoly, oligopoly etcetera, ठीक है। Last but not the least, limited scope. Micro Economics के बहुत ही लिमिटेड स्कोप होता है, ये सिर्फ, अ, इसके ऊपर ही स्टडी के ऊपर ही ध्यान देता है, वो भी इंडिविजुअल स्टडी के ऊपर फोकस करता है। लेकिन अगर कही जाए कि नेशनल वाइड प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम्स लाइक पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, ये सब प्रॉब्लम ये सॉल्व नहीं करता है, ये सिर्फ स्टडी करता है, ये सिर्फ फोकस करता है, ठीक है। हाईली पॉपुलेशन, हाई पॉपुलेशन, तो ये सब क्या है, ये, ये सब प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कौन देता है, ये Micro Economics, अ, नहीं देता है। जस्ट Micro Economics उसके स्टडी करता है, लेकिन ये कोई भी तरीके का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करता, इसीलिए इसकी जो स्कोप है वो बहुत ही लिमिटेड है।
ठीक है? I hope students you understood the concept very well. ये मैंने बहुत अच्छे से आ, लिखा है आप लोगों के लिए। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और एग्ज़ाम के लिए आपको बहुत बेनिफिट होगा, राइट, बेनिफिशियल होगा आपके लिए, तो आप ये इसको लिख सकते हैं या फिर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, चलो मिलती है नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye.